साथियों नमस्कार, Bihar static का हमारा ये पहला लेक्चर है और इस लेक्चर में हम क्या-क्या देखने वाले हैं कि Bihar का नाम Bihar क्यों पड़ा, इसकी लोकेशन, लिटरेसी, इसकी जो एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स हैं, एरिया, बाउंड्रीज, पटना के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन, फाउंडेशन कैसे हुआ, लैंग्वेजेज या ऑफिशियल लैंग्वेजेज कौन सी हैं, हाई कोर्ट के बारे में और स्टेट की जो सिंबल्स हैं, पॉलिटिकल स्ट्रक्चर कैसा है Bihar का, Bihar किन मामलों में पूरी दुनिया में प्रथम रहा है, Bihar किन मामलों में भारत में प्रथम रहा है और Bihar के अंदर जो प्रथम घटनाएं घटी हैं वो कौन सी हैं, यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में Bihar की कौन-कौन सी साइट्स हैं, भारत रत्न Bihar से किन लोगों को मिला है और Bihar के कुछ पर्सनालिटीज़ और उनकी कुछ यूं कहें कि जो प्यार से हम उनको बुलाते हैं वो नाम हम यहाँ देखेंगे। और this is the first video और ये स्टैटिक पोर्शन का मैं एक प्लेलिस्ट बना दूंगा और आने वाले समय में भी जो छात्र फ्यूचर में जुड़ेंगे IAS PCS factory से तो वो लोग भी इस वीडियो का लाभ उठा पाएंगे। अभी हम सेवेंटियथ Bpsc के टाइम पर यह वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं। नाउ हम अपना समय बिना गंवाए हुए हम शुरू करते हैं कि नोमेनक्लेचर, Bihar का नाम ऐसा क्यों पड़ा। तो देखिए, जो बौद्ध भिक्षु थे उनके रहने के स्थान को विहार कहा जाता था, बुद्धिस्ट मोनेस्ट्रीज थी, तो विहार के नाम पर ही आगे चल करके इसे व को ब बना दिया गया और यह Bihar हो गया। ठीक है, तो इसीलिए इस स्टेट का नाम Bihar पड़ा। तो अगर बुद्धिज्म भी टर्म याद आ जाता है तो आपको याद आ जाएगा। आपको पता है कि बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति जो आज का समय बोध गया है वहीं पे हुआ था। नाउ अगर हम लोकेशन की बात करें तो अगर लैटिट्यूड की हम बात करते हैं कि क्या अक्षांश है, तो Bihar जो लोकेटेड है वो 24 डिग्री 20 मिनट 10 सेकंड से लेकर 27 डिग्री 31 मिनट 15 सेकंड, ये उत्तरी अक्षांश में है, ये तो पता ही है, पूरा भारत ही उत्तरी अक्षांश में है। नाउ अगर हम लॉन्गिट्यूड की बात करें, देशांतर की जो यहाँ पर है, तो देशांतर की बात करें तो हम पूर्वी गोलार्ध में हैं, तो 83 डिग्री, सॉरी नॉर्थ लिख दिया मैंने, 83 डिग्री आप इसे नोट डाउन कर लेंगे, 19 मिनट 50 सेकेंड ईस्ट टू 88 डिग्री 17 मिनट 40 सेकेंड ईस्ट, ठीक है। तो ये नॉर्थ और ये ईस्ट, ये ध्यान रखेंगे। तो आपको यहाँ पे अगर आप देखेंगे भी मैप में तो ये भारत है और भारत का अगर आप देखेंगे तो Bihar का ये लोकेशन है, खैर लेकिन हम ये वर्ल्ड के मैप पे देख रहे थे, तो ये आप एक डेटा याद रखेंगे। नाउ यहाँ पे मैंने कीवर्ड्स केवल लिखे हैं। अगर आप Bihar को पूरब से पश्चिम की तरफ देखेंगे तो 483 किलोमीटर इसकी लंबाई है और अगर नॉर्थ टू साउथ देखेंगे तो 345 किलोमीटर है। इसका मतलब ये हुआ कि Bihar एक रेक्टेंगुलर शेप देता है और समुद्र तल से Bihar की ऊंचाई है 173 फीट। सबसे ऊंची चोटी है जिसका नाम है सोमेश्वर। आप मुझे कमेंट में बताइए कि सोमेश्वर पीक कहाँ है। सबसे गर्म जिला गया है। सल्फर का जो रिचेस्ट सोर्स है जिस जिला में, वो है रोहतास जिला। और सबसे ज़्यादा सोना, ये तो क्वेश्चन आया भी है, तो ये है जमुई में। नाउ अगर हम लिटरेसी की बात करते हैं तो लिटरेसी हम ऑफ कोर्स 2011 की सेंसस की यहाँ बात कर रहे हैं, तो लिटरेसी 61.8% जो कि पूरे भारत में सबसे कम, अगर हम यूनियन टेरिटरीज को भी जोड़ लें, जैसे हमारे 28 स्टेट्स हैं वर्तमान में और 8 यूनियन टेरिटरीज हैं, तो इनमें अगर रैंकिंग करें तो Bihar का जो लिटरेसी रेट है वो सबसे कम है, वो है 61.8% जो कि थर्टी सिक्स्थ पोजीशन पे है। अगर मेल लिटरेसी की बात करें पुरुषों की तो ये है 71.2 और फीमेल लिटरेसी की बात करें तो 51.5। तो याद रखने का तरीका है 61, 10 बढ़ा देंगे तो मेल का हो जाएगा और 10 घटा देंगे तो फीमेल का हो जाएगा, यानी मेल और फीमेल के बीच 20% का लिटरेसी रेट का गैप है। नाउ Bihar का सबसे साक्षर जिला है रोहतास, जिसका हेडक्वार्टर है सासाराम, और सबसे कम साक्षर जिला है पूर्णिया। अगर पुरुषों में भी बात करेंगे तब भी ये डेटा सेम रहेगा, रोहतास सबसे ज्यादा और सबसे कम पूर्णिया। लेकिन विमेन के केस में एक चीज चेंज हो जाएगा, रोहतास मेल फीमेल में भी सबसे ज्यादा है, लेकिन फीमेल के केस में सहरसा जिला में सबसे कम महिलाएं साक्षर है, अराउंड 41% के आसपास हैं, जो कि काफी चिंता का विषय है। अगर हम Bihar सरकार का अगर लेटेस्ट आप देखेंगे तो 22.2% अपने बजट का एलोकेशन किया है केवल शिक्षा पर, और ये दुर्दशा है। तो आपको लगेगा कि बजट है कितना, तो 2,78,725 करोड़, ये हमारा इतना इस बार का बजट है Bihar का।
नाउ आगे बढ़ते हैं, हम एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर देखते हैं। तो पूरे Bihar को नौ डिवीजन्स यानी नाइन प्रमंडल में बांटा गया है और हर प्रमंडल में कुछ कुछ जिले होते हैं, तो इनको अड़तीस जिलों में बांटा गया है और हर जिलों को सब डिवीजन में बांटा जाता है, अनुमंडल कहते हैं, वह वह एक सौ एक है। और हर यूं कहें कि एक जिले में अनुमंडल और फिर जब आप ब्लॉक लेवल पे जाते हैं तो पाँच सौ चौंतीस ब्लॉक्स हैं और दो सौ इकसठ जो, जैसे आप देखते हैं ना कि एक नगर पंचायत होता है, म्यूनिसिपल काउंसिल होती है और एक म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन होता है। तो म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन उन्नीस है और ले, ये लेटेस्ट डेटा मैं बता रहा हूँ, और अट्ठासी आपकी म्यूनिसिपल काउंसिल हो गई और एक सौ चौवन नगर पंचायत, और टोटल जो अर्बन लोकल बॉडीज़ की निकाय हुई वो दो सौ इकसठ, ये करंट डेटा है। और ये वेबसाइट से अभी मैंने अपडेट किया तो इसका था आठ हज़ार चार सौ तिरसठ, इतने हमारे पास ग्राम पंचायत हैं। ग्राम पंचायत का हेड मुखिया होता है, बाकी सब पंचायती राज सिस्टम हम आगे जब पॉलिटी को डिटेल में करेंगे तो उसको आगे देखेंगे। नाउ Bihar पहला स्टेट है जिसने पीआरआईज में पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस में विमेन को 50 परसेंट रिजर्वेशन दिया। आज इस श्रेणी में कई राज्य खड़े हैं, जैसे कि मध्य प्रदेश भी इसी श्रेणी में है। तो 2006 में Bihar ने यह प्रोविजन किया था। नाउ यहाँ पे डब्ल्यू सी का मतलब है वेस्ट चंपारण, थोड़ा शॉर्ट में मैंने लिखा है ताकि एक बार आप लेक्चर सुन लेंगे और इस पीडीएफ को हम Telegram पे प्रोवाइड कर देंगे। तो इसके तहत आपको क्या हो जाएंगी कि जब लास्ट मोमेंट होगा तो आप पूरा लेक्चर सुनने का टाइम हो सकता है ना हो, तो आप इस टेली पीडीएफ को देखेंगे और आपको याद आ जाएंगी चीजें। तो वेस्ट चंपारण Bihar का सबसे बड़ा जिला है एरिया वाइज, और एरिया वाइज सबसे छोटा जिला है शिवहर। मतलब इनमें बहुत ग, का गैप है, करीब बावन सौ के आसपास करीब करीब ये वेस्ट चंपारण का है और करीब चार सौ तैंतालीस स्क्वायर किलोमीटर का शिवहर का है। आप देख सकते हैं कितना ज्यादा का गैप है। Now area हम देखें तो Bihar का एरिया है चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ, ninety four thousand one sixty three square kilometre, और यह पूरे भारत का अगर एरिया का परसेंटेज में देखें तो two point eight six percent है। और अगर रैंक करें स्टेट्स का तो यह ट्वेल्थ नंबर पे आता है, यानी ग्यारह ऐसे स्टेट्स हैं जो Bihar से बड़े हैं। अब ऑफ कोर्स आपको पता ही होगा कि एक नंबर पे कौन है, इसमें बताने की जरूरत नहीं है, राजस्थान है और दो नंबर पे मध्य प्रदेश है। ठीक है, तो ये राजस्थान सबसे बड़ा है। हालांकि अगर आबादी देखेंगे तो आबादी Bihar की अभी करीब तेरह करोड़ हो गई है, जो कास्ट सेंसस हुआ। वैसे दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार देखेंगे तो दस करोड़ चालीस लाख है, बट अभी आबादी तेरह करोड़ हो गई है जो Bihar कास्ट सेंसस हुआ। तो राजस्थान की आबादी तो Bihar से करीब आधी है, लेकिन फिर भी कई गुना ज़्यादा बड़ा है राजस्थान। जैसे इनफैक्ट एमपी ही Bihar से तीन गुना ज़्यादा बड़ा है, आप इससे इमेजिन कर सकते हैं। नाउ बाउंड्रीज अगर हम देखते हैं तो नेपाल एक इंटरनेशनल बाउंड्री Bihar का लगता है। आपको पता होना चाहिए कि Bihar एक लैंडलॉक्ड स्टेट है और ये भी एक मेजर रीजन बताया जाता है कि Bihar की अंडर डेवलपमेंट का, क्योंकि एक्सपोर्ट वगैरह में दिक्कत होगी ना। जैसे अगर जो वेस्टर्न स्टेट्स हैं, जैसे अगर आप गुजरात की, कर्नाटका की, महाराष्ट्र, ये जो स्टेट्स हैं यहाँ से एक्सपोर्ट करना बहुत आसान है, पोर्ट्स वगैरह बनाए गए हैं, तो लॉजिस्टिक कॉस्ट काफ़ी कम हो जाता है। खैर नेपाल जो है ये जो सेवन है, मतलब कि सात जिलों से Bihar का टच करता है, यूपी आठ जिलों से, झारखंड आठ जिलों से और पश्चिम बंगाल तीन जिलों से Bihar की बाउंड्री सटती है। नेपाल से अगर देखेंगे कि कितना किलोमीटर का इंडिया का बॉर्डर है तो सेवन सॉरी इंडिया का बॉर्डर मैं कह रहा हूँ, Bihar का बॉर्डर तो सेवन ट्वेंटी नाइन किलोमीटर का है और इंडिया का बॉर्डर सेवनटीन हंड्रेड प्लस है, if I am not wrong तो अराउंड सेवनटीन हंड्रेड फिफ्टी वन के आसपास किलोमीटर ये इंडिया का बॉर्डर है नेपाल के साथ। ये पॉइंट भी आप नोट डाउन कर लेंगे। नाउ ये जिले देख लेते हैं कौन से हैं जो यहाँ पे लगते हैं, तो ये मैप में आप देखेंगे तो अगर पश्चिम बंगाल के साथ आप देखेंगे तो ये किशनगंज है, पूर्णिया है और कटिहार है। यही तीन जिले हैं जो पश्चिम बंगाल के साथ लगते हैं, आप नोट डाउन कर लें साथ के साथ। अगर आप झारखंड के साथ देखेंगे तो झारखंड के साथ यहाँ से जैसे कैमूर हो गया, रोहतास, औरंगाबाद, गया चार हो गया, नवादा पाँच, जमुई छः, बांका सात, भागलपुर आठ और कटिहार नौ, सॉरी सॉरी कटिहार नहीं आठ, आठ यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। तो ये जिले हैं जो झारखंड के साथ लगे हैं और नेपाल के साथ लगा है वेस्ट चंपारण, ईस्ट चंपारण, सीतामढ़ी, मधुबनी, सुपौल, अररिया और किशनगंज। और यूपी के साथ लगा है वेस्ट चंपारण, ये दोनों के साथ लगा है नेपाल और यूपी के साथ। यहाँ है गोपालगंज, then Siwan, then Saran, उसके बाद आपको भोजपुर, बक्सर, कैमूर और यहाँ से आपकी बाउंड्री लग जाती है रोहतास की। तो ये जिले हैं जो इससे सटे हैं। एक और इन्फॉर्मेशन आप देख लेंगे कि कुछ यहाँ पे मैंने ऐसे गोला लगाया है हरे कलर से। ये ऐसे जिले हैं जिनका जो जिलों का नाम अलग है और इनका हेडक्वार्टर अलग है। जैसे वेस्ट चंपारण का बेतिया, पूर्वी चंपारण का मोतिहारी, सारण का छपरा, भोजपुर का आरा, रोहतास का सासाराम, कैमूर का भभुआ और नालंदा का Bihar शरीफ, ठीक है। एक और इंफॉर्मेशन जो आगे हम देखने भी वाले हैं, पूछा भी था Bpsc ने कि पटना से कौन कौन से कितने जिले लगते हैं। तो पटना से मैंने यहाँ पीले रंग से रंग दिया है, तो आप देख लीजिए पटना से जो लगते हैं वो है सारण, वैशाली, समस्तीपुर, बेगूसराय, लखीसराय, नालंदा, जहानाबाद, अरवल और भोजपुर, ये नौ जिले हैं। तो मैप में आप इस तरह से मैप का थोड़ा थोड़ा प्रैक्टिस करते रहेंगे। तो ये पटना के नाइन बॉर्डरिंग डिस्ट्रिक्ट्स मैंने अभी आपको बता दिए। पटना का जो स्टैब्लिशमेंट किया था, पहले पाटलिपुत्रा नाम था, उदयन ने किया था चार सौ इकसठ बीसी में, और मॉडर्न जो पटना है उसको शेरशाह ने स्टैब्लिश किया पंद्रह सौ इकतालीस एडी में। बना कब Bihar? तो बंगाल से अलग हुआ, आप सभी को पता है, 22 मार्च 1912 को। यही इसीलिए Bihar जो दिवस मनाया जाता है वो Bihar दिवस 22 मार्च को मनाया जाता है। फिर Bihar और उड़ीसा का सेपरेशन होता है, उड़ीसा इससे अलग होता है 1936 में, और 15 नवंबर 2000 को झारखंड अलग होता है। और Bihar का कितना प्रतिशत एरिया झारखंड में चला गया? तो 45.85% एरिया। जब झारखंड अलग हुआ Bihar से तो उस समय Bihar में कितने जिले थे? तो सैंतीस थे, प्लस एक अगले ही साल बनाया गया 2001 में, तो ये अड़तीसवां जिला कौन सा था? अरवल था। और ये किस जिला से निकाल कर बनाया गया था? तो ये जहानाबाद से निकाल कर बनाया गया था, और यह जो जिले हैं वो मगध प्रमंडल के पार्ट हैं। नाउ अगर हम ऑफिशियल लैंग्वेज की बात करें तो दो ऑफिशियल लैंग्वेज आपको दिखाई देंगे। एक पहला ऑफिशियल लैंग्वेज Bihar का, सारा काम तो हिंदी में ही होता है ऑफकोर्स, जो हिंदी ऑफिशियल लैंग्वेज है, और दूसरा ऑफिशियल लैंग्वेज Bihar का है उर्दू। जो मैथिली है यह आठवीं अनुसूची में संविधान का शामिल किया गया नाइन्टी सेकेंड अमेंडमेंट के तहत। और यह इसके जो रीजनल लैंग्वेज की अगर हम बात करें तो रीजनल लैंग्वेज में सबसे ज़्यादा बोलने वाले लोग हैं मैथिली के Bihar में, ठीक है। Now high court की अगर हम बात करें, Patna high court, of course Patna high court है। इसके करंट चीफ जस्टिस हैं के विनोद चंद्रन, पहले थे संजय करोल जी, तो वो सुप्रीम कोर्ट में अभी जज हो गए हैं। और जो फाउंडेशन स्टोन है वो किसने रखा था? तो लॉर्ड हार्डिंग ने रखा था। कब रखा था? तो 1 दिसंबर 1913 को। और इस्टेब्लिशमेंट कब हुई थी? तो इस्टेब्लिशमेंट हो गई थी 3 फरवरी 1916 को। पहले चीफ जस्टिस कौन थे पटना हाई कोर्ट के? तो चैम्स चेमियर ये पहले थे। सैंक्शनड जो स्ट्रेंथ है वो पटना हाई कोर्ट का वो 53 है, बट आपको पता है कि अभी भी जो जजेज हैं उनकी संख्या काफ़ी हर हाई कोर्ट में खाली है। और Bihar के साथ भी यही है, करीब करीब अराउंड 36 अभी जजेज हैं जो अभी काम कर रहे हैं, क्योंकि दो लोगों को अभी नियुक्त किया गया था, एक एक है अशोक पांडे और एक है शशि भूषण। तो ये हो सकता है पूछ दे, इंटरव्यू में पूछ सकता है कि ये दो लोगों को अभी ये किया। ओके, स्टेट सिंबल्स की बात करें तो ऑक्स, बैल जो है पशु है, हाउस स्पैरो गौरैया, और गौरैया आपको याद होनी चाहिए। इस बार जो अभी विमेन का हॉकी होने जा रहा है, एशिया विमेन हॉकी, तो उसमें गौरैया बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसको जो है मैस्कॉट बनाया गया है, ठीक है, इसी के नाम पर। ओके, मांगुर Bihar की मछली है, मतलब स्टेट फिश। मैरीगोल्ड गेंदा का फूल आपने देखा होगा, वो फूल है। पीपल वृक्ष है, तिलकुट मिठाई है, और लीची, लीची ऑफ कोर्स मुजफ्फरपुर का शाही लीची आपने सुना होगा, तो लीची फल है। और गोल घर पटना का सिंबल है और पूरे Bihar का स्टेट सिंबल है Bodhi tree. Now political structure हम देखें तो 16 राज्यसभा के मेंबर्स Bihar से जाते हैं। मैक्सिमम जो राज्यसभा के मेंबर्स इंडिया में हो सकते हैं वो 250 हो सकते हैं, ठीक है। और 40 लोकसभा के मेंबर्स हैं, ठीक है, जिसमें से 6 मैंने ब्रैकेट में लिखा है। इसका मतलब ये हुआ कि ये 6 ऐसे सीट हैं जो रिजर्व्ड हैं किसके लिए, शेड्यूल्ड कास्ट के लिए। अगर इसकी हम बात करें कि ये कौन सी सीट है तो ये है गोपालगंज, हाजीपुर, समस्तीपुर, सासाराम, गया, जमुई। जैसे गया से जीतन राम मांझी जी अभी सांसद हैं, समस्तीपुर से एलजेपीआर की शांभवी चौधरी हैं, हाजीपुर से चिराग पासवान जी हैं, गोपालगंज से आलोक कुमार सुमन है। तो इतना नाम रखने की याद जरूरत नहीं है, इंटरव्यू हो तो किसी का शायद पूछ सकते हैं। 75 लेजिस्लेटिव काउंसिल में मेंबर है। आपको पता होना चाहिए कि Bihar जो है वो बाई कैमरल लेजिस्लेचर वाला स्टेट है। आप मुझे बता सकते हैं कि बाई कैमरल वाले कौन से हैं, जैसे Bihar है, यूपी है, आंध्र प्रदेश है, तेलंगाना है, कर्नाटका है, तो ये सब बाई कैमरल स्टेट वाले लेजिस्लेचर हैं। 243 इसके विधायक यहाँ होते हैं, एमएलएज होते हैं, जिसमें से 38 सीट शेड्यूल्ड कास्ट के लिए रिजर्व्ड है और दो सीटें शेड्यूल्ड ट्राइब के लिए रिजर्व है। तो मैंने लिख दिया यहाँ दो सीट था तो दो याद रख सकते हैं आप। एक तो कटिहार का मनिहारी सीट रिजर्व्ड है शेड्यूल्ड ट्राइब के लिए और दूसरा बांका का कटोरिया है, ठीक है, तो ये याद रख सकते हैं। दो सौ इकसठ का मैंने ऊपर बता ही दिया है कि आपको म्यूनिसिपल काउंसिल, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन और नगर पंचायत यूएलबीज का, और चौरासी सौ तिरसठ ग्राम पंचायत हैं। ओके, विश्व में Bihar ने ऐसा क्या काम किया है जो प्रथम है, तो पहला जो रिपब्लिक है वो वज्जी संघ, ये Bihar में ही बना। पहला योगा यूनिवर्सिटी मुंगेर में, हाईएस्ट बुद्ध का स्तूप केसरिया पूर्वी चंपारण में, विश्व के पहले मैथमेटिशियन आर्यभट्ट जी Bihar से थे, नालंदा यूनिवर्सिटी विश्व की पहली यूनिवर्सिटी बनी, और वैसे एम्पेरर जिन्होंने अपने हथियार को रख दिया अशोका Bihar से ही थे।
मौर्य वंश के। नाउ इंडिया में पहला काम, जैसे गवर्नर थे पूरे ब्रिटिश टाइम में 1921 में जो पूरे इंडिया में पहले गवर्नर बने थे वो थे एसपी सिन्हा, जो Bihar के रहने वाले थे। ये सीए का मतलब है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली यानी संविधान सभा। इसमें जो चेयरमैन बने थे तो पहले तो सच्चिदानंद सिन्हा जी बने थे नौ दिसंबर 1946 को, और ये तुरंत ही मतलब कार्यकारी थे। उसके बाद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को बनाया गया था, तो ये 11 दिसंबर 1946 से परमानेंटली ये रहे थे। और भारत के पहले और दूसरे राष्ट्रपति का भी पद, मतलब दो टर्म तक लगातार ये राष्ट्रपति रहे, जो कि अब तक किसी ने रिकॉर्ड ये नहीं ब्रेक किया है। ओके, तो ये आप समझ गए। मीरा कुमार जी चर्चा में थी, ये लोकसभा की स्पीकर रही हैं और लोकसभा की पहली महिला स्पीकर मीरा कुमार जी रही। उसके बाद आपको पता है कि दो ही महिला महिला स्पीकर रह चुकी हैं। उसके बाद रही थी मध्य प्रदेश की रहने वाली थी सुमित्रा महाजन। तो अब तक दो ही लोकसभा में महिला स्पीकर रह पाई हैं। जगजीवन राम जो है ये Bihar के रहने वाले हैं और इंडिया के पहले डिप्टी प्राइम मिनिस्टर ये रह चुके हैं। और सॉरी, जगजीवन राम जी का डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बेसिकली रहे हैं। और मैं एक इन्फॉर्मेशन भूल रहा हूं, मैं उसे अपडेट कर दूंगा। ओके, गांधी जी ने पहला जो चंपारण सत्याग्रह किया तो 1917 में यह कहाँ से किया? तो चंपारण से किया और उनका पहला सत्याग्रह था। फर्स्ट सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट भी था। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट का क्या है कि आपका कानून है हम नहीं मानेंगे, राइट। बीएसएनएल की मोबाइल सर्विसेज Bihar से ही शुरू हुई। 50% वुमेन को पीआरआईज में रिजर्वेशन Bihar से ही हुआ। सोनपुर का जो मेला है वो पशुओं का, भारत का ही नहीं इनफैक्ट पूरे एशिया का सबसे बड़ा पशुओं का मेला है। ये Bihar के जो सारण जिला है इसमें है। इसमें आ, मैं छोटा था तो उसमें हम लोग मेला देखने जाते थे, तो काफ़ी दूर है, बट वहाँ पे बहुत सारे जैसे इवन बैल बेचने लोग आते हैं। आपको बैल खरीदना है आप बैल खरीदिए, बहुत बड़ा मेला लगता है। और खादी मॉल जो है वो पटना में, तो ये आप देख सकते हैं। और उसके बाद है फर्स्ट इन अगर Bihar देखें कि कौन से व्यक्ति किस पद पे रहे, तो श्री कृष्ण सिंह जी ये रहे थे, Bihar के पहले चीफ मिनिस्टर रहे थे। अनुग्रह नारायण सिन्हा ये Bihar के पहले डिप्टी चीफ मिनिस्टर रहे थे।
अब्दुल <clears throat> जो गफूर हैं ये Bihar के पहले मुस्लिम चीफ मिनिस्टर थे। राबड़ी देवी जी ये रही थी Bihar की पहली महिला chief minister, first women chief minister of Bihar. और first women deputy chief minister जो है ये रेणु देवी, अभी रिसेंट का ही मैटर है, इसके पहले जो रही थी, इसके पहले वाले टर्म में जब एनडीए का था तो उसमें रही थी। और अभी इनको जो है वो animal husbandry and dairy department ये मिनिस्टर हैं अभी भी। और भोला पासवान शास्त्री ये Bihar के पहले दलित सीएम रहे। महामाया प्रसाद सिन्हा Bihar के पहले इंडिपेंडेंट चीफ मिनिस्टर है, यूं कहें कि नॉन कांग्रेस जब सरकार बनी थी 1967 में उस टाइम पे सीएम रहे। और जयराम दास दौलत राम ये इंडिपेंडेंट इंडिया के पहले गवर्नर रहे थे और पहले मुस्लिम गवर्नर Bihar के रहे थे जाकिर हुसैन। विद्यापति जी मैथिली में लिखते हैं और कवि हैं। कुछ फिल्म देखें तो पहला जो हिंदी फिल्म है वो है कल हमारा है, पहला मैथिली फिल्म कन्यादान और पहला भोजपुरी फिल्म हे गंगा मैया तोहे चुनरी चढ़ाइबो, राइट, हे गंगा मैया तोहे चुनरी चढ़ाइबो। सर्वहितैषी हिंदी अखबार था और डेली अखबार था, पहला डेली हिंदी अगर कहें तो सर्वहितैषी। और Bihar बंधु भी हिंदी था लेकिन ये वीकली था। सर्च लाइट इंग्लिश था, डेली था, और Bihar हेराल्ड इंग्लिश था, वीकली था, राइट। नानक जी पहले सिख गुरुओं में से थे, ऑफ कोर्स पहले ही गुरु थे और उन्होंने Bihar का भ्रमण किया था। और गुरु गोविंद जी का जन्म Bihar के पटना में ही हुआ था सोलह सौ छाछठ ईस्वी में। Bihar का जो पहला नियोलिथिक साइट है वो है चिरांद और यह सारण में है। Bihar में पहला जो अगर मॉडर्न टाइम में मेजर हिस्टोरिक अगर अर्थक्वेक कोई आया जो बहुत ही तबाही मचाया वो है 1934 का अर्थक्वेक। पहला टीवी रिले सेंटर Bihar में मुजफ्फरपुर में 1978 में। मॉडर्न यूनिवर्सिटी पटना है 1917 में। ओपन यूनिवर्सिटी नालंदा है। पहला जो ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला Bihar से वो रामधारी सिंह दिनकर जी को मिला, इनकी रचना उर्वशी के लिए 1972 में। अशोक चक्र से रणधीर वर्मा जी को सम्मानित किया गया। ओल्डेस्ट ऑयल रिफाइनरी है बरौनी ऑयल रिफाइनरी, यह बेगूसराय में है। और शुगर मिल की बात करें तो ओल्डेस्ट यानी 1904 में मढ़ौरा सारण में है। ओल्डेस्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट सोन है, और लेकिन अगर सबसे बड़ा आ जाए तो वो गंडक हो जाएगा, ठीक है। ओल्डेस्ट में सोन है बट सबसे बड़ा आ जाए तो गंडक हो जाएगा। ये कहाँ चला गया, ओके।
पहला अगर देखें कि ट्रैवलर कौन था तो ये राफ फीस था Bihar आने वाला, और Bakhtiyar Khilji was the first Muslim invader जिसने Bihar को इन्वेड किया। पहला आईआईटी आईआईटी पटना है और ट्रिपल आईटी भागलपुर में पहला है, आईआईएम गया में ही है, वहीं आप ट्रेनिंग करेंगे। इंटरनेशनल एयरपोर्ट पहला बोध गया में और पहला टेक्सटाइल पार्क बेटा जो कि पटना में है। UNESCO of course world heritage site की एक लिस्ट बनाता है और उसमें Bihar से दो ही है। एक है 2002 में जो महाबोधि टेम्पल कॉम्प्लेक्स है और ये गया में है, बोध गया में जाएंगे तो आप। और 2016 में नालंदा यूनिवर्सिटी को इसकी जो रिमेन्स है इसको इसमें इंक्लूड किया गया। भारत रत्न का बहुत कंफ्यूजन होता है। भारत रत्न का देखिए, मैंने इसको बहुत सारे न्यूज़पेपर से देखा तो बेसिकली कौन कौन से व्यक्ति Bihar के समझे जाते हैं, तो उसमें जैसे कुछ ने विधान चंद्र रॉय को भी शामिल कर लिया था, बट उस उनको जो है अब वेस्ट बंगाल में इंक्लूड किया जाता है। कुछ ने जाकिर हुसैन जी को भी शामिल कर लिया था, बट फाइनली मैं कंक्लूजन पे पहुंचा कि नहीं, आप पांच ही का नाम याद रखेंगे। एक तो जो देश रत्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हैं, इनको 1962 में ये पहले बिहारी हैं जिनको कि यह मिला। दूसरे नंबर पे लोकनायक जयप्रकाश नारायण हैं, इनको 1999 में मिला, और बिस्मिल्लाह खान जी को 2001 में मिला। यह बक्सर के डुमरांव के रहने वाले थे और इनका अपने आप वीडियो भी देख सकते हैं, गंगा के किनारे बनारस में कैसे ये करते हैं, और सहनाई वादक रहे थे। और 2024 में ऑफ कोर्स जननायक कर्पूरी ठाकुर जी को मिला। यह Bihar के दो बार चीफ मिनिस्टर भी रह चुके हैं, पहली बार यह 1970 में रहे थे। ओके, पर्सनालिटीज़ की अगर हम बात करें Bihar का, तो शॉर्ट में मैंने लिखा है with due respect to all the personalities, ताकि याद रखने में आसान होगा। तो राजेंद्र प्रसाद जी हैं, तो इनको हम लोग क्या कहते हैं, इनका दूसरा नाम हम लोग कहते हैं, जैसे एक तो मैंने यहाँ लिख दिया है देश रत्न, और दूसरा इनको कहा जाता है आजाद शत्रु। ठीक है, श्री कृष्ण जी को Bihar केसरी कहा जाता है, ये आप नोट कर सकते हैं। और जयप्रकाश नारायण जी को कई सारे नाम हैं, एक तो जेपी हो गया, दूसरा आप लोकनायक कहते हैं, जैसे दिल्ली में एलएनजेपी हॉस्पिटल है, लोकनायक जयप्रकाश नारायण, कोरोना टाइम में आपको याद होगा, मैं तो वहाँ गया भी था। ओके, तो लोकनायक हो गया, या हीरो ऑफ क्यूआईएम भी कहते हैं, hero of quit India movement इनको। अनुग्रह नारायण सिंह सिन्हा जो हैं, तो इनको हम लोग Bihar विभूति भी कहते हैं।
और यहाँ ये एच हो गया है, ये नागार्जुना है। तो नागार्जुना को हम लोग बाबा कहते हैं, बाबा नागार्जुना, ठीक है। जगजीवन राम को हम लोग बाबूजी कहते हैं, प्यार से बाबूजी। और रामधारी सिंह दिनकर हैं तो इनको हम लोग कहते हैं राष्ट्र कवि। और जो वीर कुंवर सिंह हैं तो इनको हम लोग बाबू वीर कुंवर सिंह कहते हैं, ऐसे प्यार से बाबू। तो ये कंफ्यूज नहीं होना है, बाबू वीर कुंवर सिंह जी हैं, बाबूजी जगजीवन राम है और बाबा अपने नागार्जुन है, ठीक है। तो ये एक इंट्रोडक्टरी हमारा लेक्चर था। और जगजीवन राम जी के बारे में मैंने बताया तो वो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर Bihar से पहले थे, यही इन्फॉर्मेशन थी। तो बेसिकली हमने सारी चीज़ों को देख लिया, नोमेनक्लेचर, लोकेशन, लिटरेसी। मुझे लगता है कि इसमें आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिली होगी। इसका मैं प्लेलिस्ट बना देता हूँ, आप वहाँ से इन चीज़ों को देख लेंगे और Telegram पे हम इसका पीडीएफ प्रोवाइड कर देते हैं। Thank you very much for listening.